हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग जावा के कोर्स को आगे बढ़ाते हैं। और अभी तक देखिए हमने जावा पे बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, तो मेक श्योर कि आप ये सारी चीज़ें पहले से देखे हों। ओके, अभी हम लोगों ने पिछले वीडियो में बात किया था इनर क्लास क्या होती है, नेस्टेड क्लास क्या होती है, लैम्डा एक्सप्रेशन, हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी थी। तो मेक श्योर कि आप सारे वीडियो जरूर देखो, आप इस प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लो, ठीक है, इस प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लो आप, यहाँ पर सारे वीडियोज आपको मिल जाएंगे। आप one by one videos watch कर लो अगर आपको जावा बहुत अच्छी तरह से सीखना है तो। तो अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, जो भी हम लोग प्रोग्राम लिखते थे हमारे आईडीई पर, राइट, इक्लिप्स पे, तो वहां पर हम लोग डेटा को कहाँ पर स्टोर करते थे, वेरिएबल्स में स्टोर करते थे, राइट। क्योंकि वो जो डेटा, देखिए जो वेरिएबल्स हम लोग स्टोर कर, करते थे अभी तक, वो एक परमानेंट हमारा डेटा नहीं होता है। जैसे ही हमारे प्रोग्राम का एक्शन एंड होता है, हमारा पूरा पूरा डेटा लॉस हो जाता है। तो अभी ये सही टाइम है कि हम लोग अब अपने डेटा को परमानेंटली कहीं ना कहीं स्टोर करें, है ना। देखिए जो कुछ भी चीज़ें हम अपनी ज़िंदगी में करते हैं, सब कुछ पूरा का पूरा चीज़ डेटा से ही रिलेटेड होता है और डेटा की इंपॉर्टेंस को आपको समझना है। तो अभी अब हम लोग जो प्रोग्राम बनाने वाले हैं उसमें हम लोग देखेंगे कि जो हमारा डेटा होगा, रिकॉर्ड्स होगा, इंफॉर्मेशन होगा, वो हमारे डेटाबेस में परमानेंटली सेव हो जाएगा। ओके, अब हमारा डेटाबेस से मतलब क्या है, देखिए हमारे पास ना कुछ हमें अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना पड़ेगा, उसके बाद उस जगह पर हम लोग अपने डेटा को सेव कर सकते हैं। और अगर वो डेटा हमारे प्रोग्राम, हमारे सिस्टम के अंदर, हमारे डेटाबेस में सेव हो गया तो हम लोग उसको कभी भी देख सकते हैं, है ना। तो ये बहुत अच्छी बात है कि हमारे पास डेटा परमानेंटली बना रहेगा, उसको जब हम चाहें तब उसको देख सकते हैं अपना अपने डेटाबेस को ओपन करके, है ना। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम लोगों को डेटाबेस इंस्टॉल करना पड़ेगा कोई ना कोई, राइट। और जावा का हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे, अपने जावा प्रोग्राम को हम लोग डेटाबेस से कनेक्ट करेंगे और अपने प्रोग्राम को हम लोग डेटाबेस से कनेक्ट करेंगे। और उसके बाद जो कुछ भी हम लोग डेटा को अपने डेटाबेस में रखना चाहते हैं, हम लोग वहां पर क्वेरी की सहायता से डेटा को अपने डेटाबेस में फेच कर सकते हैं, रख सकते हैं, राइट। तो आपको पहले से अगर आप जावा सीख रहे हो या ना पता रहा हो तो मैं आपको बता दूं, हम लोग अभी सीखने वाले हैं JDBC Connectivity, उसको हम लोग बोलते हैं JDBC connectivity, Java database connectivity. मैं यहाँ पर लिख देता हूँ JDBC Java database connectivity. तो इसमें क्या होता है कि सिंपल हमारे पास जावा का प्रोग्राम होगा और वो जावा का प्रोग्राम एक डेटाबेस होगा। अब डेटाबेस क्या है? डेटाबेस मान लीजिए कि एक वो स्पेस है जहां पर हमारा पूरा पूरा डेटा रखा जाएगा, वो स्टोर होगा परमानेंटली, राइट। तो हमारे जावा के प्रोग्राम को हमारे इस डेटाबेस से कम्युनिकेट करना पड़ेगा, कांटेक्ट करना पड़ेगा और अपने इस जावा के प्रोग्राम को हम लोग कुछ इस तरह से कोड करेंगे कि हम जो भी डेटा यहाँ से फेच करना चाहते हैं वो डेटा हम अपने इस डेटाबेस में फेच कर सकते हैं। तो ये हमारा डेटाबेस होगा, राइट। और ये हमारा यहाँ पर क्या होगा, जावा का प्रोग्राम होगा, जावा का प्रोग्राम होगा। और ये Java का प्रोग्राम सिंपली क्या करेगा, हमारे इस डेटाबेस से कम्युनिकेट करेगा। अब डेटाबेस से कम्युनिकेट करने के लिए देखिए आपको उसकी लैंग्वेज आनी चाहिए, है ना। जैसे आपको सिस्टम से बात करना है, आप क्या करते हो, आप Programming लैंग्वेज सीखते हो, तो डेटाबेस से भी उस पर डेटा को फेच या इंटरेक्ट या एक्सट्रैक्ट करने के लिए डेटाबेस की कुछ ना कुछ चीजें होती हैं। जैसे यहाँ पर होता है एसक्यूएल होता है, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज, ओके। तो ये हमें सीखना पड़ेगा। अब अगर आप डेटाबेस सीख रहे हो, Java में JDBC सीख रहे हो, तो आपको एसक्यूएल के बारे में बेसिक नॉलेज होना चाहिए। हालांकि मैं आपको थोड़ा-थोड़ा क्वेरी तो लिख करके ही बताऊंगा किस तरह से काम करता है, लेकिन अगर आपको एसक्यूएल का प्रियर नॉलेज है तो अच्छी बात है। हालांकि ये चीज़ पढ़ाने के बाद Java JDBC connectivity, Java database connectivity, मैं एसक्यूएल भी स्टार्ट करने वाला हूँ। एसक्यूएल या MySQL database किस तरह से क्या काम होते हैं, किस तरह से हम लोग क्वेरी लिखते हैं, उसको हम लोग आगे देखेंगे। फिलहाल यहाँ पर आपको अगर बेसिक एसक्यूएल पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो भी कोई बात नहीं है यहाँ पर, राइट। तो यहाँ पर हम लोग सिंपल क्या करेंगे, अपना Java का प्रोग्राम लिखेंगे और उसके अंदर हमारा Java प्रोग्राम क्या करेगा, हमारे इस डेटाबेस से कम्युनिकेट करेगा और हमारे डेटा को यहाँ से रखेगा। तो यहाँ पर हम लोग अपने डेटाबेस में डेटा को रख सकते हैं और न केवल इस डेटाबेस में हम लोग डेटा को रख सकते हैं, बल्कि अगर हमें ज़रूरत हो तो हम किसी भी डेटा को यहाँ से अपने डेटाबेस से अपने इस Java प्रोग्राम में फेच भी कर सकते हैं। जिस तरह से हम लोग डेटा को यहाँ से उठा के अपने डेटाबेस में रख सकते हैं, उसी तरह से डेटाबेस से डेटा उठा करके हम लोग अपने इस Java प्रोग्राम में यहाँ पर ला भी सकते हैं। और मान लीजिए अगर आपके पास पहले से कोई एक प्री प्री एग्जिस्टिंग डेटा हो, आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो भी आप ऐसे कर सकते हो। या आप मान लीजिए इस वाले डेटा को मॉडिफाई करना चाहते हो तो भी आप कर सकते हो। तो बेसिकली आप क्रड ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो, सी आर यू डी क्रिएट कर सकते हो। क्रिएट मतलब आप यहाँ पर नए डेटा को इंसर्ट करो, रीड मतलब आप इन डेटाबेस को रीड करके अपने इस प्रोग्राम में यहाँ पर, मतलब यहाँ से आप डेटा को रीड करके Java प्रोग्राम में यहाँ पर ला सकते हो। अपडेट मतलब किसी भी रिकॉर्ड्स को आप अपडेट कर सकते हो। डिलीट मतलब डी मतलब डिलीट, किसी भी आप रिकॉर्ड को डिलीट कर सकते हो। तो बेसिकली ये क्रड ऑपरेशन हम लोग परफॉर्म करना सीखेंगे। तो जो भी हमारा डेटा होगा यहाँ डेटाबेस में होगा। अब डेटाबेस में डेटा को रखना है या डेटाबेस से डेटा को रीड करना है, अपडेट करना है या डिलीट करना है, उसके लिए हम लोग Java का प्रोग्राम और एसक्यूएल यूज करेंगे, मतलब structured query language. Simple simple हम लोग वहां पर क्वेरी को लिखेंगे, राइट। तो बहुत ही टफ काम नहीं होगा। हालांकि बाद में मैं आपको एसक्यूएल, MySQL कुछ भी पढ़ाऊंगा तो आपको पूरा पूरा क्लियर हो जाएगा, राइट। तो आपको समझ में इतना चीजें आनी चाहिए कि अभी हम लोग जो अपने डेटा को सेव करेंगे वो परमानेंटली हमारे इस डेटाबेस में स्टोर होगा। तो ये डेटाबेस जो है हमें इंस्टॉल, हमें अपने सिस्टम में लाना पड़ेगा, इंस्टॉल करना पड़ेगा, राइट। तो चलिए इसको हम लोग थोड़ा सा आगे समझते हैं होता क्या है यहाँ पर। देखिए मैंने यहाँ पर एक डायग्राम बना करके रखा है।
देखिए ये हमारा Java का एप्लीकेशन है, राइट। ये Java का एप्लीकेशन यहाँ पर हमने देखिए बनाया है डेटाबेसेस। तो डेटाबेस में कई तरह के डेटाबेसेस होते हैं, ओरेकल हो गया, एसक्यूएल हो गया, है ना, ये रिलेशनल डेटाबेस हैं। रिलेशनल डेटाबेस जहां पर हम लोग टेबल्स वगैरह बनाते हैं, है ना। कुछ नॉन रिलेशनल डेटाबेसेस भी होते हैं, जैसे मोंगोडीबी हो गया, NoSQL database होता है ना, नो एसक्यूएल जिसे बोला जाता है, राइट। तो अभी हम लोग नॉन NoSQL database की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पर रिलेशनल डेटाबेस हमने यहाँ पर बनाया है, ओरेकल हो गया, एसक्यूएल हो गया, है ना। तो हम कोई सा भी यूज कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर एसक्यूएल यूज करने वाले हैं। तो अब अगर हमारे इस Java प्रोग्राम को हमारे एसक्यूएल से कम्युनिकेट करना है तो उसके लिए Java ने पहले से हमें JDBC Java database connectivity की एपीआई दी हुई है। एपीआई मतलब सिंपल सिंपल कुछ क्लासें होंगी, उन क्लास में क्या होगा, प्री डिफाइंड फंक्शन होंगे, उन फंक्शन का हम लोग सिंपल यूज कर लेंगे और उन फंक्शन का जब हम लोग यूज कर लेंगे तो हम अपने इस डेटाबेस से कम्युनिकेट कर सकते हैं। और अगर हम इस डेटाबेस से कम्युनिकेट कर लेंगे तो बड़े आराम से हम लोग अपने Java का प्रोग्राम यूज करके जो भी डेटा हम लोग रखना चाहते हैं डेटाबेस में रख सकते हैं, है ना। अब यहाँ पर हमारे पास कई तरह के डेटाबेस होते हैं, ओरेकल, एसक्यूएल। तो इन डेटाबेस में डेटा को रखने के लिए आपको एक ड्राइवर की जरूरत पड़ती है और ये ड्राइवर्स अलग-अलग डेटाबेस के लिए अलग-अलग होते हैं। तो जो भी हम लोग एसक्यूएल यूज करेंगे तो हम लोग उसका यहाँ पर ड्राइवर यूज कर लेंगे, एसक्यूएल या MySQL, ओके, उसका ड्राइवर हम लोग यहाँ पर यूज कर लेंगे। तो अभी हमें Java की जो JDBC API है ये किसी न किसी पैकेज में होगी, उस पैकेज को हम लोग इंपोर्ट करके उसको यूज कर लेंगे। तो इसको JDBC की जो एपीआई है इसको यूज करने के लिए हमें कुछ नहीं करना है, बहुत सिंपल है। जिस भी पैकेज में इस JDBC की एपीआई हो उस पैकेज को इंपोर्ट करो और यूज कर लो, सिंपल, राइट। और ये ड्राइवर हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा, एसक्यूएल ड्राइवर जो है हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा और ये डेटाबेस इंस्टॉल करना पड़ेगा जहां पर हमें डेटा को रखना है। तो ये सिंपल सा आर्किटेक्चर आपको समझ में आया कि एक्चुअली में यहाँ पर क्या हो रहा है, है ना। हमारा Java का प्रोग्राम होगा, हम Java प्रोग्राम के अंदर JDBC की एपीआई यूज करेंगे, कुछ क्लास होगी या उस क्लास के अंदर फंक्शंस होंगे, उनको सिंपली हम लोग कॉल कर लेंगे। और फिर हम लोग क्या करेंगे, एक ड्राइवर की सहायता से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अपने डेटाबेस को से कम्युनिकेट करेंगे। अब यहाँ पर जो JDBC की एपीआई है इसमें बहुत सारी प्री डिफाइंड क्लासें हैं, इंटरफेसेस हैं, उनका हम लोग यूज करने वाले हैं, राइट। ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल है। अभी अगर मैं आपको आगे करके दिखाऊंगा ना पूरा प्रैक्टिकल ए टू जेड, मैं आपको सिंपल सिंपल तरीके से सब कुछ बताने वाला हूं, तो आपको डरने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। ये बहुत ईजी है, राइट। स्टूडेंट को अक्सर ये टफ लगता है, लेकिन बिलीव मी टफ नहीं है। आप मेरे से पढ़ोगे तो मैं सब कुछ आपको बहुत ही स्मूथली हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूंगा, राइट। तो यहाँ पर आपको एक बात समझ में आई कि हम लोगों को डेटाबेस इंस्टॉल करना पड़ेगा और उस डेटाबेस से के लिए जो भी रिक्वायर्ड ड्राइवर होगा वो हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। दो चीजें हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। और आपको Java का प्रोग्राम लिखने के लिए कोई ना कोई आईडी, जैसे हम लोगों ने इक्लिप्स इंस्टॉल करके रखा है तो वहीं पर करेंगे, वो भी आपके पास होना चाहिए, है ना। चलिए अब हम लोग आपको कुछ यहाँ पर हमने बनाई है क्लास और ड्राइवर। देखिए ये वो क्लासें हैं या इंटरफेस हैं जो JDBC की एपीआई में है, ये JDBC की एपीआई में है। तो ये एपीआई मतलब सिंपल कुछ क्लास, क्लास है तो उसके अंदर सिंपल सी बात है क्या होगा, फंक्शंस होंगे, है ना, उनको हम लोग कॉल करके यूज कर लेंगे। तो यहाँ पर जो हमने रेड से दिखाया है, रेड बॉक्स के अंदर ये पूरी की पूरी इंटरफेस है, Connection इंटरफेस, राइट, और प्रिपेयर्ड Statement इंटरफेस है, कॉलेबल Statement इंटरफेस है, ResultSet Statement है, result set meta data, database meta data, ये सारी की सारी इंटरफेस है। और इन्हीं इंटरफेस का हम लोग अभी अपने प्रोग्राम में यूज करेंगे, राइट। इन्हीं हम इंटरफेसेस का या जो हमने क्लास लिखा है, यहाँ पर दो क्लास हैं, ड्राइवर मैनेजर क्लास है ना, और यहाँ पर लास्ट में एक एक्सेप्शन क्लास है, एसक्यूएल एक्सेप्शन क्लास। अगर आपने एक्सेप्शन हैंडलिंग का मेरा वीडियो देखा हो तो वहां पर हमने आपको बताया था ये एसक्यूएल एक्सेप्शन जो है ये एक चेक्ड एक्सेप्शन है, अगर आपको याद हो तो, है ना। तो ये दो क्लासें यहाँ पर, बाकी सारी की सारी इंटरफेस हैं। अब इन्हीं क्लास और इंटरफेस का हम लोग यूज करेंगे कहाँ पर, अपने इस जावा प्रोग्राम में। और जब हम लोग उन जावा प्रोग्राम में उन क्लास या इंटरफेस का यूज करेंगे तो सिंपल हम अपने इस एसक्यूएल डेटाबेस से कम्युनिकेट कर सकते हैं, और कम्युनिकेट कर सकते हैं तो इस डेटाबेस के अंदर हम लोग टेबल्स बना सकते हैं। टेबल्स बनाने के बाद उसमें डेटा को हम लोग रख सकते हैं, और जो भी टेबल्स हमारे डेटाबेस में होगी उनको हम लोग अपने जावा प्रोग्राम में फेच कर सकते हैं, कोई भी रिकॉर्ड को डिलीट कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, सब कुछ हम लोग बड़े आराम से कर सकते हैं, राइट। तो ये होता है, देखिए यहाँ पर जावा JDBC Connectivity है ना, Java database Connectivity इसे बोला जाता है। तो यही सिंपल सा बात है। अब अपने अगले वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ये जो ये ड्राइवर है या एसक्यूएल हमारा जो डेटाबेस है MySQL, इसको हम लोग इंस्टॉल करना चालू करेंगे। ओके, तो आई होप ये बेसिक इंट्रोडक्शन समझ में आया होगा। इसमें कुछ नहीं है, सिंपली हम लोग अब जो डेटा रखेंगे वो हमारे डेटाबेस में रखेंगे जो परमानेंटली हमेशा के लिए बना रहेगा, है ना। अच्छा, जो ये हमारे पास डेटाबेस होगा ना, तो इसमें डेटा को देखने के लिए हमें फिर से जावा प्रोग्राम लिखने की जरूरत नहीं है। हम चाहें तो जावा प्रोग्राम लिख करके भी यहाँ से डेटा फेच करके अपने जावा प्रोग्राम में ला करके प्रिंट करके देख सकते हैं, या सिंपली हम इस डेटाबेस के अंदर भी जा करके सिंपल कुछ क्वेरी लिख करके भी हम लोग डेटा को देख सकते हैं। हालांकि जब हम यहाँ डेटाबेस से डेटा को अपने जावा एप्लीकेशन में फेच करेंगे तो भी क्वेरी लिख करके ही करेंगे, क्योंकि अगर आपको डेटाबेस से कम्युनिकेट करना है तो आपको इसकी जो स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज है एसक्यूएल वो आना चाहिए, एसक्यूएल या MySQL, ओके, आना चाहिए, है ना। तो क्वेरी भी हम फायर करके इससे बात करके यहाँ से डेटा को देख सकते हैं, है ना। लेकिन अगर क्वेरी तो चलो आपको पता है, लेकिन अगर ये, ये यहाँ से डेटा उठा करके आपको जावा प्रोग्राम में लाना है तब आपको इन सारी क्लासें या इंटरफेसेस का यूज करना पड़ेगा। ओके, तो अपने अगले वीडियो में हम लोग ये डेटाबेस और ये ड्राइवर्स वगैरह इंस्टॉल करेंगे। Okay, thank you.